वेलकम टो एडवांग पुरन मैं हूँ आपका दोस्त अश्विनी कुमार और मैं आज के इस वीडियो में पन हिर्मिकर बेटा जो लोग कथा है जो नया सलेबस के अकॉर्डिंग भी आपको पढ़ना है पुराने सलेबस के अकॉर्डिंग भी हालाकि इसको पढ़ना था इसक फादर पीटर शांती नौरंगी के त्वारा इसकी प्रस्तुती की गई है आंगना लोग कथा में इसको शंकलित किया गया है ठीक है पहले नाकपुरिया सहित्य नामत में जो सहित्य है उसमें इसको लिखा गया था रखा गया था उसके बाद यह अब आंगना लोग कथा मे उसमें अभी जो 2023 का जो आया है ठीक है तो उसमें 32 या 36 लोग कथाएं हैं आप लोग इंडे से एक बार देख लिजेगा कहें कि एक बार question पूछ चुका है कि आंगना लोग कथा में कितने लोग कथाएं हैं ठीक है तो पहले जो था वो 29 था जहां तक मुझे पता है 29 था अभ चैनल के माधियम से औरेडी अप्लूट किया जा चुका है तो उसका link जो है mcqs जो multiple choice questions जो है उसको औरेडी चैनल पर अप्लूट किया गया है उसका link जो है आज की इस वीडियो की description box में आपको मिल जाएगा ठीक है हालाकि आज की इस वीडियो की end screen में भी वो आपको provide कर जाएगा ठीक है अच्छा एक चीज और पेड़ बैचे चल रहा है यह आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से पता है ठीक है बहुत सारे लोग को नहीं पता चल पाता है इसलिए मैं बोल रहा हूं कि पेड़ बैचे चल रहा है जिसमें की mcqs भावार्थ हिंदी में सारा विकली टेस्ट ठीक है यह सारा कुछ कराया जा रहा है आपका परफॉर्मेंस रिकॉर्ड करके आपको बतलाया जा रहा है कि भाईया इस टेस्ट में आपका इतना आया ठीक है इस टेस्ट में आपका इतना आया तो परफॉर्मेंस इस तरह से राइस कर रहा है आप कर रहा ह यह सारा कुछ आप लोग को प्रोवाइट कराया जा रहा है जिनको भी पेट बैच जॉइन करना है ठीक है 914-876-3486 यह नंबर है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा उसमें वाट्सप कीजिए और उस बैच को आप लोग जॉइन कीजिए ठीक है चलिए आज क वीडियो को अब शुरू करते हैं बन हिरनी कर बेटा एगो राजा राजा राइज करत रहा है राजा करनाव रहे विक्रमादित के सिकार खेलेक बहुत सौग रोजे सिकार खेलेक जावत रहें एक दिन उखंड बन में सिकार खेलेक गलनाई जहां गेदलाहरीन लांभा पो हुं जार रहें यहां से यहां तक मीनिंग हम आपको बतला देते हैं कई राजय था जिसमें राजय करते थे लाजय का नाम था विक्रमादित्य को सिकार खेलेक बहुत सौग था है रोज Casey हर दिन उनको सिकार खेलेक जा पह दो एक अखंड बबन में सिकार खेलेकल खेलने ग रोगो उसको कहता है कि अगर आप लोग को पता होगा तो आप लोग भी बत लाई हम लोग तो यह जानते है ना कि यह हीरन या फिर यार टाइप का रहता हूं उसी को कोटरा कहते हैं लोग मैंने जैसे पुछा जहां से पता किया तो इसी तरह का कुछ रेजल्ट मिला आप लोग अपने अपने सजेशन्स दीजेगा ठीक है और दोसर दोसर जानवर लोग भी रहता था और सिकार करते करते राजा बहुत आगे निकल गया तो उनको पिसाब लगा छोट बाहर मतलब कि पिसाब आया तू अपना संगी सखा मन से अलग हो गया देख अब आगे बढ़ते हैं आगे है उन मना गेल पाच्छे कने ले एक वो पियासल हरीन पानी कर खोज में हुआ डुम डुम आते तो पहुंच लग उन देखा थे तो एठो छोटे इसन गाढ़ा में पानी डीर जाए है उन पी लग और जने ले आये रहे तने घुईर के लग एकर थोरेक दिन पाच्छे उन दूई जीवा हो लग और भावेक लाग लग लग इका से भेलों ठीक है पाच्छे उन दोसर हरीन मना कमुहे सुन लग कि विक्रम दत राजा सिकार कर एक बन आये रहे हैं और फलना हरीन के मार लाएं हरनी समझ गेला कि बन में ओहे राजा कर पिलों और इसन खुलों ठीक है अब यहां से यहां तक का मीनिंग में बतला जाता हूं ठीक है तो राजा जब चले गए मतलब की राजा फिर चले गए तो उसके पीछे गेल पीछे मतलब की उनके जाने के बाद कनेले कनेले मतलब की किधर से एक प्यासा हिरन प्यासा हिरन लगभोज में आती है तो जहां पर उपेसाब किये थे ना तो वहां गढ़ा टाइप का बन गया था पेसाब जमा हो गया था ठीक है तो उसी को पानी सोच के पी लेती ही यह ठीक है और पी के जब भुरी और थोड़े दिन के पाछे उप दूई जीवा दूई जीवा हो गई क कैसे हो जाएंगे हम बगरववती तो और लोग से पता चला कि विक्रमादित आये थे तो यह जो है उससाब समझ गए कि हाँ उसका पैसाब कौन पी उसका पानी को पिये ते पैसाब सुचके ठीक है तो इसी से हम गरववती हो गया है यह बात हीरन सोचती है अब आगे है कि काई महिना बीत लग तले खिरनों कर दिन पूरलग और उन एक बेटा चववा से हो आदिनी चववा के जनन दे लग ठीक है चववा बड़ा सुंदर रहे उन चववा के एक बढ़का ढेंगूर कर हेंटे पोरकोट पते मन में डाइब के लुगाय दे लग और समय समय हुआ कि मुए कैसे पोशुन दूद एकल से यह जीएक नहीं पारें और का जानी दोसर हरीन मन के संग में रहक देबाएं कि नहीं देबाएं मुकर लिखवाय को मस्किल हो थे ठीक है तो यहां से यहां तक का बात बतलाते हैं कि कई मैं ना बीत गया तो अब जो हीरन जो है वह देख़ें को गर्वति दी तो एक बच्चे को जनम देती है वह भी मानोगा च्चे को मतले मानोगा बच्चे को जनम देती और चचब़ा बहुत सुन्दर था अब उसको नोएक बढ़का धैंगूर ठेंगूर आप देखिए तक जंगल उंगल में कि हवा पानी बिजली मार दिया है पेड का टुकडा बड़ा बड़ा टुकडा जो है गिर के बड़ा हुआ है तो उसी को reicht में निचे पते युदांस olması हम करूर चावर चाकरपते होता इसी से हम लोग यह बनाते हैं पर साथी बनाते हैं का रहा है का बोलते हैं बुंगु पत्ते हैं क्या थे सबसे ह्तिए गूंगी गूंगु बनाते है गूंगुवे करते हैं भर साती रहता है तो उसमें बंद भय प्लास्टिक वाला काम नहीं आता है उसमें गूंगु पत्य ओड़के बना आ odor पर आए पज़ाय पर जार मड़े यह बंद्हें ॥ और समय गूँद तो यही बात को सोचने लग जाती है और उसको लुकाना उसको मुश्किल हो जाता है यह बात को यहाँ पर लिखा हुआ है अब आगे हैं से और थिरेक दिन बितल लग देखी उएक राइट कोनो गाउं कर बाहरे गंदूर लाइल फिर लग उहां उफेकल चेथरा मन और एक खुटल तुमबा पालत और ले आनलत उबेटा हार के कहलत बेटा आप तोई बाढ़ ले मुर्दूद एकलापी के जीव नी जुदा से तोके बन में रहे नी बेस तोई की चित्रा मन के गठी आए गठी आए के पींद और तुमबा के टाइंग के आदमी मना गाउं मन में जा और दुरा-दुरा भूइल के भीकमा जे मिली वो करे से गुजारत कर दे तो यहां पर से यहां तक कमीनिंग बतला देते ह है कि ठोडा दिन भीचा तो बत्चा तो अपड़ रहा है तो जब बढ़ा गना तो किसी रात को क्या करती है घंदुर-डलाय। गंदूर लाइफ का मतलब होता है कचछला उचला फेेकल चथामन चेथरा का मतलब होता है फटा हुआ कपड़ा पूर्ना फटा हुआ कपड़ा को हम लोग चेथरा लेके आई और फुटल तुमबा आप लोग जानते हैं बहुता है कौना छो हे तो उसका अंदर का जो जो भी क्या कहींत. उसका निकाल देता है। तो उसके बाहर का implants बनते हैं कड़ा एक्सम रहता है तो उससी में यो पहले पानी लेगने का हाडी लेगने का मद suspicion मैं करते थे इसी को कहा जाता है चाहिए है मेरी बात को हम क्या बोलना चाह तो उसी उकाते हैं तूमबा तो टूटल फुटल टूमबा को पाई चत्रा लोग को वलाई और वेटा को कहीं लो इसको तूम बढ़ गया हो अब तूम बूद्पी के जिंदा नहीं रहाँगे तूम आदमी चवबा हो तूमको बन मेरा ना अच्छा नहीं रहेगा तो तूम क जोड़ो और तूमबा को टांग अपना गला में घयचा में ठीक है और सब का दूरा दूरा में जाके सबके घर-घर में जाके बूल के भूल के घुम-घुम के भीक मागो और जो मिलेगा भीक में उससे से घुजर बसर करो यह बात को यहां पर बोल रहे हैं चलिके बढ़े सब्सक्राइब और बन पारे जे बढ़का इसन महुआ का चाहे ओकर हैटेट थाड रहते उहां मैं तो के रोज भेट करेक चामूँ चाहां कहला लग आयो मोई उसने कर गूँ देखिए यहां पर कैसे हम कैसे बोलें ओयो ठीक है यह कैसे लिखा होई यो ठीक है तो हम लोग भीक मांग भू कहलें आत्मी मन भीक देब़ आयो मोर बन पापा मोर विक्रम दी तराय भीक देगे माय बहनियां भीक देगे माय बहनियां तो अब क्या है ना कि छववा भी बोलता है, मतलब कि यहां परसे, कि जैसे-जैसे मतलब उसको बोलती है कि तुम घर कर जाके भीख मांगना, और शाम को तुम यहां से धूर आना, और बन के बाहर जो बढ़काई सन महुआ का पेड़ है, कोशन बनेगा, महुआ का पेड़ है क्वेट करने आएंगे कि बात मेरी बन की हिरन है और मेरी पिता त्विक्रम दित्र आये हैं भीक दो मेरी माम माई भीक दवा माई भीक दवा इसे करके भीक मंगो इस तरह से उसी खाके भेजदी और एक बात बैटा तो है, पूरव पश्चिम और उत्तर का गाओं में तो बुलाबे, बुलबे मगर दक्षिन बत ना जाबे, उसको बोल दिये कि सब तरफ जाना, उत्तर पूरव पश्चिम जाना, लेकिन दक्षिन में मत जाना, ठीक है, इसमें क्या लिखा होगा, बुलब ना जाबे नहीं जाना ठीक है छवा जवाब दे लग फो यो मोई उसने कर भूँँ तोई मोर अंदेशा ना कर भे मोई रोज सांच के उ महुआ गस्थिन तोके पठरा मुँँ तले छवा गूँ चेतरा मन के गठियाए के कोनो तर पिंद लग तूंबा के खांदे टांग लग और भीख मांगे चेजद लग उपहले पूरा बट सोचा लग एक गाउं में ढुप लग एक गर करदुरा ठीन गिलग और गयक लग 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 आयो मोर्वान के हेरिनिया बाबा मोर वीक्रंदतराय ऐसे करके गाना अपना गाने लगे अपना राग में गाता है लोग ब भीख देगे माई पहनिया भीग देगे माई पहनिया ठीक है तो यहां पर से यहां तक मीनिंग मतलब आते हैं कि छबब बोलता है कि हमां हम उसी तरह से करेंगे मेरा कुछ अंदेशा मत करना रोज सामको महँआ का जो पेड़ है वहीं पर वहीं गच ठीन तो के पठरा मूं इसको पिन्दा खांध में तो पाइब टाना और चलो गया है तो च् logrत वोट नगींस टिक है और पहले वह पूरब कि रखग गया और गौम्मस धुक्न क्या मैं आ अंदंड धुकूं क्या मैं अंदर आ सकता हूं तो उसी को एक गाओं में धुकलक कि आ गया ठीक है एक घर कर दुराठीन के लग और गाना गाने लग गया यही वाला चलिए आगे पढ़ते हैं ओकर की इतना सुन्दर रहे कि घर कर आदमी मन कुईद निकल ला है और गाओं कर जे मन सुन ला है ओहों मन कुईद पहुंच ला है सोग कहें कि तुर्की बाबू बड़ा सुन्दर से गाओ एक धाओं और गाओ ताबे कर और गाओ इसे करके लोग बुलने लग जाता है तो चब्धा और एक धाओं राग्षूर मिला है कि इसने गाला कि आदमी मनों के बीना मंगले भीग देख लाग लाग लाए कि चवर ला बड़ाया विट्टा एक और और सुना तो सब कर बहुत हो जाता है उससे को चावल लाके दे रहा है कोई दाल के दे रहा है करना नमग करता है नों नों मर चाय इके नों म्लों मिलाए के पोतलबाद के खाली आइस से करके बोलते हैं ठीक है तो नॉन तेल को मिला लिए मना उसको मिल रहा था साला कुछ की सब चीज, तो क्यों जनाना तो भाते तियन हेर आईंग देत रहे हैं, छोगा एतना चीज के कहां राखी, कहां बांदी और कहां तर ले जाए, से उन जेतना पार लग, उतना तूंबा में भर लग, चीवरा के चेतरा में पुटाम कर लग, और सौब हाल बताए कहलग, उत दीन वहिरकर सौब हाल गेल बताए दलग, से सुईन के हिरनी अनईत रिजे और कहे कि रोज दिन उसने कर भे बेटा, तो कहयो भूके नहीं हो बे, यह आहां पर जो है कि जब ये गाना काता है, तो कुछ इस्तरियां जो होती है, वो भाते तियन सब्जी को, भात और तियन को हेर के, हेर के मतलब की निकाल के, ठीक है, भात तियन काड़ना या फिर भात तियन हेर के देना, तो हेरना मतलब होता है, निकाल के, सब्जी को, खाना को निकालते हैं, तो उसको हेर करते हैं, अब छहुआ है, यतना चीज को काची मिले के जाता हखा तो हही पर खाया जिसको क्या बीर बनाए और जटना सकता है तुंबा में डालने सका तके जह के मिलता है तो हरनी आती दूशको होत pamię अनेक दिरीजी होती है बतलब कि बहुत कुछ होती है और कहती कि रोज दुनना बेटा इस ने करना अगर इस ने करेगा तो भूखे कभी नहीं मरोगे है ना चुरा मुरी लाइन रहे हो के माई हाड के चाखेक दे लग तो हिरनी कर फुषी कर ठेकान नहीं दूसर दिन चुब हुआ लागिन कर या लाइन देते क्यों दोती लाइन देते क्यों प्राइंदे और क्यों जनाना मंते है उंसे मसावा ना नहीं कर रोधिन दाइन ना टिक इसने होते होते उपुरब उतर पच्चिम कर सब गाउं में भीक माई पुरा लग तो यहां पर क्या बोला जा रहा है फिर से वह दूसरा गाउं गया दूसरा गाउं जाने में जो जनी लोग मने इस्तरियां थी और वहां की पुरुष थे उन लोग भी बहुत खूस हुए तो कोई अपना अपने हिसाब से कुछ खाने पी निकली उसको ला दे रहा है तो इसी तरह से वह करते करते जो है पुरब पच्चिम और उत्तर इतीन दिशा में तो भाई भीक मान के वो निचु ठोग जुगा था ठीक है अब आगे है अब छववा सोचे के लाग लाग मोई पूरब उत्तर और पच्चिम कर गाओं में तो जाय पुरा लो अब केने जाओं तकिन बट तो आयू जायक मना के रहे मगर मोई तो केक्रो कुनों नी भिगडा थों कुनों हानी नी कर थों और सोबे अदमी मन मों के एत केट कि आख चूका था अर उसकी मां ब सिखकर बड़ा करना अचाने दिसा था अम को जाने से कहा नीं होगा हम थो यह दो इसे मंगा चो है मतलब कि एक बार हुने मतलब कि उस तरफ जा के देखिए लगते हैं यह बात को यहाँ पर बोल रहा है अब आगे है इसन सोच के उन एक दिन दखिट बट के लग एक गाउं पहुंच लग एक धर कर दुराथिन आलक और गायक लग लग कुशी द्वात को गाता है आयो मोर बन बाबू आपन गी और एक धाउं सुना जे कहबे से हमरे तोके देखकर पोशी स्तर तब फिर यह क्या करता है कि दक्षिन की तरफ जाता है इसका मीनिंग में मतला आता हूं दक्षिन की दिशा में यह जाता है सेम गाना गाता है ठीक है सुनके पूरा गाउं जो हो गया जो सब कोई अचमभा करने लग जाता है ठीक है सिर से मूडी तक उसको मूडी से एडी तक मतलब कि सिर से लेके पाउं तक उसको लोग देखता हो कहता है बाबू यह पर और इंगला जीत को सुनाओ जो हम लोग से बन पड़ेगा हम तुमको देंगे से छोड़ा और एक धाउं पिर से गाना गा रहा ठीक है तो यह देखे फिर से गाना आदमी मन विक्रम दित रहाएकर नाव सुन के अचंभा कर लें कहा है कि विक्रम दित रहे वह मनक राजा रहे हैं और नजिके कर नगर में गड़ महल उठाए के वहां ने गोटा मूलुग में राइच करत रहे हैं स विक्रम दित रहे तो यहीं के हम लोग के राजा आए तो इस चुबा के बारे में एक बार विक्रम दित रहे को बता देना चाहिए अब आगे हैं विक्रम इन राजा से बेट करके कहला है महराजा हे महराजा हमरे कहा लेग और उगलका नश की सिकाल कि अब हर पूर दिक लिए ठीक है इसे आदमी मन चाहँआ के बोलाय लाने ग्यलाएं और हिने राजा और राणी ओमन गीत सुने के लिए तयार भलाएं तो अब यह क्या होता है ना कि महराजा को जाके बतलाता है लोग के देखिए भईया एक महराजा तो एक बच्चा है वो आपी तर नाम लेलेक करते हैं गीत सुनने के लिए अब आगे है कि छवब पहले तो डरा लग मगर पाच्छे सोच लग कि जब राजा इतना प्यार से बोलाथ है और यहो आत्मी मन मोर लाई एतना करत है तो मों के माई न रखे चाहिए अब लड़का जो है ना सुरू में अब कोई भी राजमाह में जाएगा तो टेरेगा तो बच्चा भी डर जाता है लेकिन बाद में सुचता है कि इन लोग सब एतना हमको प्यार दे रहा है इतना हमसे मिलना चाह रहा है मेरा गाना सुनना चाह रहा है तो हमको भी इन लोगों का मान रखना चाहिए उन लोगों का मान रखना चाहिए इस बात को यहां पर बोला गया है, कुम महल में आलक तो देखाते है कि राजा, रानिमान और राजकुमार, राजकुमारी और दोसर आत्मी मान जमा होई गलना है, चाहुआ कर्या पिनके, गंशा होड के और तुमबा टाइन के आलक, तल एक हुकुम मिलक, साथ को राग सुर म मिलाएक है, गायक, गायक और अकट लग, मत пользовी अब उसको रूग मिला और वो उसका पहनावा कवित की चिक्रिक किया गया है, कि कैसे और करया पाना हो, मतर्ब कि लग और बाद बांते ही हुए, ठिक है, तुमबा टाणगे हुए, ठिक है, और गंशा होड लिया है, और जैस राजां इस थाओं और यह जिसे गाता है तो राणी का निकलने वोता ना कोई की गाना सुनिए यह तो आपकों से आशु आ जाते हैं तो ही आपकों से आशु आ गए राणी लोग के ठीक है और सब इसको कहने लग गया है कि बाबू एक बार और सुना खीक है तो छोड़ा के राजा कर सामने कुछा केछा कर राकर ह्याओ नी पर लंग राजा टो सब क्योंके उहां ले भेज देलाज और आपने छुड़ा कर पनार लेका लगलाज तो कहां करह की क्येत्व काव के तूर्मन्ट के वाप तहां रहिसला काक तूर च्वघाव देल अ Allem मोई खाली एतना जाना हूना कि एको हिर्मी मोगे माई सरी दूप प्याद बढ़ालग से मोई बने में रहो ना और गाउ मन में भीग माई माई के जीओना मोर्माय илिया मों के इकी सिखायते लग एक जीत कर आराक होई जो यहां से तरह का मीनिंगं हम बदा लेता है आप लोगों को जैसे ये गाना गाता है ना तो सब कोई इसको फिर से बोलने लग जाता है कि भाई एक बार फिर से सुनाओ ठीक है अब सब कोई सुनता तो है ठीक है बरन बरन का चीज इसको भेंट भी करता है लेकिन लोग सूच में पढ़ जाता है कि जो गाना गा रहा है कि विक्रमा दित् माग में लग जाता है लेकिन डर के मारे किसी का हिमते नहीं होता है यावनी परलग का मतलब किसी का हिमते नहीं पड़ता है कि उससे किस तरह से पुछा गुच्छी कर जाया अब राजा जो है राजदार्बार से सब को भेज देते हैं और बचवा को बुलाते हैं और उसका ब बादचीद करना ठीक है इसन्हार के अंतर उसी तदाया तब कुछते हैं कि तुम कहां से हो कौन हो तुम तुम्हारे माए कौन है तुम्हारा बाप नहीं हो तुम क्या करते हो तुम इस तरह का question जो है ना विग्रमा दिते रहा है तो लड़का बोलता है देखे महाराज हमको क मैं जीता हूँ और गाओं में भीक मांग मांग के मैं जीता हूँ मेरा मां हिरनी है और वही हमको ये गीत सिखाई है कि गीत का मतलब क्या है वो भी हमको नहीं पता ये बात को देखिए जो रड़का है बोलता है राजा सोचनों कि छववा रंग रूप में दोसर राजा छववा मन से रिखे तो आहे केकर कुन सुरो ओहे मनक लखे आहे केकरो बेटा हो के पोस्पड़ामूं और देलगूं की कैसन आदमी बनेला ठीक है राजा छोड़ा के कहला है बाबु आइज ले दोके और भीक मागेक नहीं होई तो एह महल में मोर साय रह राजकुमार मन नियत पीद ओड़ वह मन से खापी और खेल अब राजा जो है न वो सोचने लग जाते हैं कि यह जो लड़का है न दूसरे छववा मन के जैसा है सराइक मतलब के जैसा है उसी तरह से गून है उसा है रूप रंग है ठी लड़का को कहते हैं राजा कि तुम एक काम करो बेटा अब से फीक मत मागो तुम अब यहीं रहो मेरे महल में रहो और राजकुमार की तरह ही पुइंधो ओड़ो पुइंधो मतलब कपड़ा पानो और वह सबसे तुम लोग खाओ प्यों और खेलो अब आगे है कालेक राजा नोकर चाकर मन के हुकुम देलाएं कि इच ववा के बेस्तर ना हुआए कि सुंदर सुंदर रुगा और सिंगार पिधाय देवा अब छोड़ा महल में सुक से रहेक और राजा चववा मन से खायक और खेलेक लाग लाग मगर रानी मन मने मन हिसेगा करेक और ज धायना का जानी कोनों दिन इके होई आपन राजगंती और राई छोड़ जावाएं से खान हामर और हमरे छववा मनक कुकूर बिलाए मनक दसा तेर जुन हो जाएं सैतिन भल मगर सैतिन के साल नी भल ठीक है से इके कोनों दोस लगाए के मोर मुराविक चाही अब देखिए बच्चा तो देखिए महल में रहने लग गया ठीक है लेकिन राणी लोगों ना जलन लगने लग गया भाई यह जो लड़का है ना उजरूर राजा को एक राणी रखे होंगे कहीं पर उसी का बेटा है ठीक है तो इसी लिए बोलती है राणी मन मने मन जो है ना हिसंगा कर होने लगती है जलने लगती है जलन होने लगती है आपस में लोग सलाह विचार करती है कि देखिए बच्चा जो है वो तो ठीट है ठीक है जरूर कोई ना कोई राज है राजा जो है ना कहीं शादी करके एक राणी को रखे होंगे और उसी का यह बच्चा है ठीक है और का जानी कोनों दिन इसी को अपना राजगद्धी और राजए छोड़ जाएंगे इसी बच्चे को ऐसा रानी लोग सोचने लगते हैं कि पहले ना राजगद्धी का लड़ाई ठीक है तो आचो होता है आप लोग देखते हैं उन्हें मुपमंत्री का गद्धी के लिए क्या से क आप बोल बोल के लोग आ जाता पांच लाग नौकरी देंगे दस लाग नौकरी देंगे आईसा भोल गुष जाता था ने जी तो ऐसा ही है पहलेवी बहुत बहुत को होता ही रहता वही सड़ी MAN सोचती है क्या कही एक न एक यहीं बच्चा को राज पाठ मिल जाए और हम लोग कुरकुर विलायर के तरह इधर उधर घूंते फिरते रहा है तो सैतिन तो भली होती है लेकिन सैतिन का साल नहीं भल मतलब कि सैतिन का जो धिया हुआ जो है न वह भला नहीं होता है इस बात को यहाँ पर बोला जा रहा है अर गले में हुआ कोणों दोस्तों से लागा है मगर कोणों दोस नहीं पर ला है एक दिन राजा चोण मिल बंद के खेलत रहा है सहह खन सोब्रानी बंद मतव कर पारी कर वा पा Sixtー छET क्राबहों कर लग की बस्व से हम एक बो knife दीक हीसा काम नहें कि Kiri भी देलाग हाई दया आप मोई नहीं है बाचवी ठीक है तो यहां पर क्या है ना कि तो यह शडियंत्र कर रही ती किसी तरह इसको नर्वाना है ठासवा देना है उसको मरवा देना है तो एक दिन क्या होता है तो इनके बच्छा लोग ना गुलेल खेल रहा था ठीक है तो सेहख कान मतलब उसी समय सब रानी सब जुत जो है डहराब मतलब तलाब से ना के आ रहे थी और इधर हेरने का बेटा का पारी आया गुलेल चलाने का तो गुलेल को नहीं किया थे तह जुडों मूटों के बढ़ का गई ठिक है और Hi Baba Hi Aiyoka कै के बोलने लगी की मेरा डंडा को तोड दिया गुलेल से मारक के गुरहा करो क्याते हैं हम भीत बयूप बनाए है ओ भुहा देखिक मिट्टी में और इसी में अम लोग मतलब की गोरहा इस तिलते बतानिया बच भी नहीं तो उपनों ते उठ लग और लगड़ाते महल अलग आते आते हूँ खटवास पटवास ले लेट लग उखटिया उपरे सने पुराव मन के डेसाए के उपरे उपर दरी दलेचा डिसना मन डाइस के सुईद के लग उमार हिने हुने उल्टे पल्टे और गगाय हाई दया मोई लभी रही तो हिटे सना पुट्वा मन आं रट पाट। रट पाट करे और रुंख कुख के कहे हाय आयों सफब्सी से लगडाते महल आती है और खटवास पटवास लेकर सतना होता है पूरा होता है ठीक है मोटा порा होता उसी को सनय पूरा कहते हैं उसको भिसा आ के उसी का भिच्हावना बना के उसकी ऊपर मने की वेट लगा के उसकी उतर जाती है और ऱटती प्लटती है और गगाने लगती है अब जैसे इधर उदर भोलती है कि मेरा प्राण ले प्राम ले गया तो राजा हाए कि क्या हो गया रानी तो रानी पलंग मिन पर ओलाइंट फिर क्रिया में मतलब क्या होता हुँ तो हैंट आप देखें सने का जो पूरा होता है नवर्ट पट रट पट रट पट आवाज करता है तो पुरा मतलम को समद रहे है ने, पू試 को फूरा कहते है धान का पूहाल, सनय का पूहाल, ठीक है, तो उसको पूरा कहते है, तो पूरा ही सब रट्पट रट्पट पमच रहा है, तो राजा उससे पूछते है कि का हुआ भाईया बताओ कि तब तो पैसे तुम्हmara डंडा ट अब आगे है राजा कहें नहीं रानी मोई रावर के मोरक नहीं देबू कहूं कई से काभिलत तब नहीं मुए कौनों उपाय कर्मूं तो रानी कहती है रावर दया कर फर धरलत पूमु जहुशा छोड़ा के रावरे कहा नहीं कहा से उठाई लाइन ही कि आई पी आई के पोई ओहरे रावर बुद्धी मोर हया सरम पर कोनों विचार नहीं तो अब यहां से यहां तक का मिनिंग बतला दते हैं तो राजा कहते है रानी हम आपको नहीं मरने देंगा आप बताए तो का हुआ तो रानी बोलती कि आप जो मुझहोंसा मुझहोंसा तो एक तरह से गाली देखें कुछ कुछ चीजिज है तो सीखें तहएं हात07 को हम लोग फिक थेक़े तो उसको बोलते है लेभड दाना ठीक है और बींधना का मतलब होता है तीर चलए लेται दिया एसे करगे बोलते हैं ठीक है तोनों का confusion एक दम clear हो गया हाथ से किसी चीज़ को चलाए ठीक है तो उसको कहें लेबदाना खेकना और जैसे तीर चला है तो उसको कहें कि तीर बींद देल ठीक है गोरहा बींद देल तो है बात को यहाँ पर लिखा गया है कि गोरहा से गोरहाई बींद लग इसलिए म बाइद को बुला दर है तो रानी कहती है कि मेरा डंडा तूट गया है मेरा कमर जो है उसको आप बाइद को दिखवाईएगा कोई लाज सरम नहीं है का एक दम आपका बुद्धी खतम हो गया है का इस बात को रानी बोलती है तो फिर राजा कहते है तो राव रहे कर बुद है ना तो तुम अपना भुद्धी अपना विचार से बताओ कि कई से तुम ठीक हो तो रानी अपना देखे दिमाग लगाती सड़े अंत्र रचती है ये काम कीजिए जो हमको गुरह से मारा है उसको काट दीजी और उसका फून जो है ना मेरा डंडा में माख दीजी तो हम हो जाएंगे तो राजा सुन के सन हो गया है भारी सोच में पाईर गया है मगर वू बचन देख रहे हैं आखिर में वह कह लाए अच्छा रानी मोरे करवात मत सोचू मुँ छोड़ा के काटे और उकर लहू लाने के तो अब राजा जो है वो सुनते हैं रानी का बात को काही मने लगाईए तो हम ठीक हो जाएंगे तो राज़ा बोलते हैं कि ओय न कोई ब्र भेद सेक जरूरे है तो राजा सूचते है तो बच्चा को क्क आट के लेका रहे हैं उसका खूंद और राष्ता में सूचते है creator फ्रीन राजज unto प्राज करने वाले भी राजा हुए है ऐसा नहीं की नहीं है तो यह राजा सोच में पड़ जाते हैं कि ना कोई ना कोट्व सड्यांद्री लोग राज रहाओ बच्चा के खिला तो एक काम करते हैं हम कुद्धा को कटवा देंगे और उसका लहुँ को इसको लगवा देंगे तो का जानेगी कि वच्चा का खून है कि कुद्धा का खून है ठीक है अब आगे है से उजाय के दुग सिपाही मन के बोला लाएं और हिर्नी कर्च हुआ के जहल में ले जायक कर रुखुम देला हैं हुने एक दोसर सिपाही के कौनों कुपूर के काइट के उकर लहु लान लग और राजा के वो लॉडीन कर हाथे देके रानी ठीक पहुंचा लाएं राणी राजा कर आएक जाएन के पहले हैं लखे को पुम्रेक और अंट संट बखेक लाग लाएं राजा आएक के कहला है ए रानी ए रानी मुए हुँ छोड़ा कर लहु लाइन हो लगे लॉडीन माइक दे लॉडीन राणी कर आगे लहु क्या मढाय दला और हाथ में तनिक लहुक लेकर माखे का लाग लग कि रानी कुछ उठ रहा है और कहा है मुए बैस हो गया ठीक है तो यहां से यहां तक का मीनिंग राजा जो है ना तुरंत क्या करते देखे राजा भी देखे दिम हैं और बोलते क्या है कि देख़ो हम की लहु लाएं उछे-वटर 보여 राणी को आगे क्या मतलब होता है नोक रानी भंगरी उसको ललब डंडा हर कि टमड़ के कहाँ है आप एकको ठोब बत्था नहीं बिल्कुल बेइस फए कर लाओं लुव नगध़ गुणकर लंग अब डंडा हर के मतलति अपना कमर को छूती तमडना के मतलब चुना हाथ से चुना तो उसीव कहते हैं टमड के कहती है कि अब एक कोठ बाता नहीं है बाता नहीं मदब भी दर्द नहीं है हम एकदम ठीख हो गया है और छोड़ा का लगुज जो है ना नगदे कुन कर लग मतलब भी बहुत बढ़ियां काम किया ते लिए जब आगे हैं राजा चेल केला और दोसर रानी मन आयके पट रानी के कहें दिदी रावरे वेस उपाई कर ली अब हम रहों कर जीव गुविरालक कहां नी कहां कर खेकलाहा फिकमंगा छोड़ा के बाला राजा हमर चोवा मन से खियात खेलवात रहें देख देखके जीव प पता चले से वह भाव एक लाग लग हाए का भेलग इच्छा हुआ कहों दखिन बठतों नी चेल के लग काहें कि जेगेत सिखाये दे रहा है उकर में विक्रमदित राजा जोड़ी दे रहा है तो अब यहां है कि राजा जो है चले जाते हैं मिनिक मैं मतला आता हूं तो गकर जो हिरनी जो है वह अपना बेटा को नहीं पाती तो भी सुचन पढ़ जाती कहां चल गया तो सबतर्फ होसती है अइं पूरब में पर मन में सुचती है रहा कहीं दखिन में नहीं चल गया है क्यो णोटीएं इतर नाम जोड़ी हैं गाना सीखाये है तो ठीक है और दख बेटा कारने घुर ले अब छवा सुन लग तो गहला कि हां आई यो आई यो जहल रे बिना कारने आयो बांधलों रे ठीक है आई हीरनी ओनाय के सुन लग और चीन के गांदे का लाग लग धेंगुर तरे जनमालों कुता मुशा डाडे कोशनों रे कवनमुदय बेटा बेरी देखिए अब यहां से यहां तक का मिनिंग हम समझाते हैं कि सींग में जो ना है सींग में एक रात उसींग में दिया बारती है मतलब भी कौन हिरिंग और एक तो थाली सजाती है खाना पिना के लिए थारा थारा मतलब भी थाली सजाती है और बो के बेटा हार को कोई निकलती और जब पोच रही है तो संजोग से वही नगर बाहर। जेल के बाहर ऊगा माता है कि मेरा बेटा कहा कहा है आह मतलब है क्मछां कूँ आधा यह लूटा तो उच्मद वहां पर ऊच्योग सुनता है तो कहता है जैल में हैं बिनाकारण देखे ना हमको जेल में बांद दिया है ठीक है फिरने ओनाय के सुन लग और चीन के कांदे के लाग लग धेंगुर तरे जनमालों कुता मतलब की तुमको लकडी का जो बड़ा सा पेड़ का लकडी है उसके नीचे हम तुमको जनमाएं हाँ मुसा दाणे पोसलो रहे ठीक है और मूसा दाण है खिंप मुसा दाण मतलब के ऐसा दाण जहा हुसा बहुत होता होगा तो उसी को मूसा दाण बोला जा रहा सब्सक्राण में हम पोसे दाण मतलब की लिए ासे कौन मुद्दाई बेटा बेडे देल मतलब कौन मुद्द वेटाइब कौन दुझमन तुमको बेडी लग डाल दिया मैं झेल में डाल लीट जन जीर में मान दिया तो हिर्मिकर बेटा भीदरे कायन के जवाब देत हो, मोसी आयो कहल नहीं माने, बाबा आयोगे जहर बेरी देल, अब बहुत गाह के सुनाया जाता था, और बहुत मासूमियत के साथ बच्चा बोल रहा है, कि देखे न मोसी, मोसी मतलब रानी लोग को बोल रहा है, जो माहल मे है, ठीक है, उसके वज़ा से ना हमको बायो, बाबा जो है, मतलब मेरे जो पिता जो है ना, वह हमको जेल में, जंजीर में बाहन दी है, इस बात को, मतलब की हिर्नी के चहुआ बोल रहा है, हिर्नी पहुच लग और जहल कर दूरा के इसान लाइथ मार लग, की दूरा फक के उहर गिलाग, तलक उचोणा ठीन गिलाग, बेटा बेटा कही के कांदलाग, चुमा देलाग, तले थारा उकर आगे मडाए गिलाग, छोड़ा सुब आपन बितल बात मन के बताए गिलाग, खिर्नी के दिलासा देके कहलाग, मोई इसने रोज आमू उटसे धिरस धर्वे, अब हिर्नी जैसे अंदर पहुंचती है, जेल का दर्वाजा को एक दम लात मार के तोड़ देती है, और फिर अपना बेटा से मिलती है, उसको प्यार करती है, दुलार करती है, खाने का समान रख देती है, खाना खाता है बेटा, तो बेटा भी उसको सब बात बताता है, ठी ठीक है तुम यहीं रहना और ऐसा ही हम तुमसे रोज मिलने आएंगे और चल जाती है आज ये बटले हिर्नी आलग से बटले एको अहीर छपरी बनाए के राइत के आपन गरू कड़ा मन के ओगरत रहें से उन हिर्नी के देख के बहुत ताजूब करला दोसर और तीसर राथ ज आते जाते वही गाना है और भीतर से उसी तरह से जवाब आता है कि मोसी हमको मुराने खुष्टी है और बाबा आयू हमको जेल में डाल दिया है तो यहां से यहां तक मीनिंग बदलाता हूं तो जैसे ही घर्नी जब वापस चली जाती है न तो अहीर जो है न अपने छपरी बना रहा था छपड़ी जो हता है न छट बना रहा था और छटे के ऊपर लोग सुता था ताकि गरू कड़ा इसाब को देख सके ठीक है गरू कड़ा मन के ओगरत रहे होगरत रहे का मतलब होता है उसको देखना उसको ओगरना मतलब देखना किसी भी चीज को देखना ठीक ह किसी भी चीज को क्या कैसे कहेंगे पहरेगार लोग केसे खड़ाओ के देखते रहता है कि कोई गुज तो नहीं जा रहा है तो उसी चीज को कहते हैं हम लोग फोगर ना तो हिरनी को देख के बहुत ताजुप करता है कि यह उनकौन सा हिरनी अब अब आबा जो एके रास्ता स से आती जाती और भोगर भोगर के कांती है और गाना गाती तो इस सब चीज को ना अहीर देखता है ठीक है अहीर लोग के देखता है तो फिर की घर्नी जेल का दुराक एक लाइद डिलग और दुराक फिल गिलक तल की इरेण विद्रे जाए के छोड़ा के चूमा चाटी द पहुंचाओ सिपाही मन राजा कर हुकुम पाय के अहिर के राजा ठीन ले गला है राजा पूछ में का बात है जित वह इतना विहाने आले जिक आहे शे कह ओप यहां से यहां तक को मुनिंग बन बताएते हैं, हिर्णी तो है ठीक है। वह चुमाचाटी दुलार करती एंखाना पिने पितलाती है क्लिकलत को ना बिहान होते एंग नहीम महल बटुडलत दोड़के जाता है और सीपही सबसे करते है कि हमको राजा से मिलना पहुट जोड़ी खी रिखन की मestarइइ पहुंचा एक हम तो राजा पुछता है इतना सूभा कहा आया है इतना भिमाने काले काले आती कि आते सुपआ हो तो अहीर कहतै या बोलते है इदर तरी मौत भुमाओ यार जो भी है व Begin बोलो तो अहिर कहें के लागला महराच जहल गर ले थोरेक दूर मोई छपरी डाइल के राइत राइत के आपन गाय भाइज मनक रखवारी करो ना से चाहिर राइत ले मोई देखा थो कि आधा आधी राइत के बंड बटले एगो हिरन आपन सीग मन के थारा राइक के करो हिरन के जवाब देला तले कि हिरनी दूरा के लाइध मैर के उगराइला वित्रे जाय ला और एक जंश हुआ के चुमा चाटी कहिर के खिलाया पिलाया टेकर पाचे उजने ले आयला तने चेल जायला तो यह सारा चीज को बताता है कि भाई देखिए ना एक्टो हीरिन आ रहा है राजा साहे एक्टो हरनी जो है वो आती है अपना सिंग में बती बार के आती है थाली सजा के खाना लेके आती है और जहल का दरवाजा को लाथ मारती है और जो हरनी चहुआ है उसके साथ मिलती है और बातचित करती है चुमाचाटी करती है ख्याती प्याती है और जिधर से आती उधरे प्र चल जाती है राजा पूछ ले का तुम सद कहदीश अगर जूट बोलत जीश तो एकर सजा होई तो राजा बोलते हैं क्या बात कर रहा है अगर तुम सज बोल रहे होना तो ठीक है लेकिन अगर जूट बोल रहे होना तुम कुछ सजा देंगे अहिर कहला महराज मौ किर्या खात हूँ कि मौ का बात बिल्कुल सत्ण है अगर मौ जोट बुलात हूँ तो मौत आइक के घायल कोईर देच चाहिए चाहिए मौ के फासी देच अगर मैं गलत बोल रहा हूँ नो आप ठोड़ के घायल कर दीजिए ने तो हमको फासी दे दीजिए तो राजा कहलें अच्छा तो आई राइत के मौत औरे छपरी में सुतेक जामू और हिरनी की दूयो जहन पछड़ा दो अहिर जवाब देलक महराज अपने जे कहत हैं ओहे होग मगर इबात के एखन केखों ना बतावाएं तो राजा बोलते हैं ठीक है काम करते हैं तुम जो छपरी बनाया था ना उसी छपरी में हम भी आ जाके सुतेंगे ठीक है और देखें कि क्या हल है तो अहिर बोलता है ठीक है लेकिन इबात को किसी को मत बताईए से राइत के राजा महल से चुप्चाप निकल ला pertama है और आहीर के छपरी में सुते कि आधा राइत के राजा केकोक रगाक सुन ला है और कुट के बैइट गान तो देखते है कि एक हरीन आहीर कर कंग नियर दिया बहर के और धर्णाव्यक के आवा थे तो यह कर पीछे इन लोग अपना प्लानिंग किया था उसके अनुसार जो अहीर का जो बना हुआ था छपरी उसमें जाके सोते हैं तो आधा रात को राजा केकरो साड़ा सुन लें है वेटा उसी तरह से जवाब दिता है इसमिंद के हिर्नी धुरा की एक लाई तो मार लग दुरा खुईल ये लग हिर्नी छोड़ा के चूण लग प्यार कर लग ठीब तेल एक हिर्नी बेटा हरके पहले तर ड़ाडस दे के दुरा ले निकलत रहे कि राजा कल दारत की हिर्नी एक वो सुंदर रानी में बदल यला और कहे छी छी के मुके धरत है राव के जो मुके छुवा थी मुके जाइक देव तो अब राजा जो है ना पीछा करता है हिर्नी का अब हिर्नी जिस तरह से लौट रही थे अपना बच्चे को दुलार करकी तो वैसा है राजा उसको पकड करते हैं ना तो हिर्नी जो है एक सुंदर सी अपसारा में रानी में बदल जाती है और कहती है कि हटो हटो मुझे क्यों पकड़ रहे हो तुम कौन हो जो मुझे छू रहे हो मुझे जाने दो ठीक है तो राजा कहला है माफ करू मुए रावरे कि नी छोड़ मूँ नी जैक द कि बताईए कि कौन हैं जब तक आप नहीं है करने बने और कैसे आप परी और रूब परिवर्तित हो गया किया यह सारा बात को राजा पूसता थो हिरHisत और कृध है कर दो घूरेμεन है रा विश्वामत बहु काम इंदर्डव रहे हैं उनकर भेज के देख के मोई हासी रोकेक नी पारलों, उतने में मोनु खिस्याए के लों और सराप देलों तो के अपन जवानी और सुन्दरई कर गमंड जड़ी जाए है, जा धर्ती में हिरनी होई जा और जा का चाइट फिर, मोई गड़ गड़ायक के छमा मांगलों और जाएक देवू, राजा कहला है, मोई कि अब रावरे का चाइक देवू, चले मोर सें महल में, अब यहां से यहां तक का मीनिंग बतला देते हैं, फिरनी जो है वो सुन्दर रानी के रूप में परवर्तित हो गई, तो राजा पूछते कि तुम कौन हो, वो बताती कि मैं इ जरती में जाके हिरन हो जाओ, और इदर अदर भूम फिरो, और फिर हम उससे जब छमा मांगे, तो वो बोले कि ठीक है, तुम हिरन बन के एक बेटा चहुआ को जनम देगी, और जिस दिन जो राजा हो तुम को छू लेगा, उस दिन तुम अपना रूप में वापस आ जाओ ठीक है, अब आगा है, राजा कहा है, रावरे मोर छववा के इतना कश्ट देली, जेकर से मुखों इतना दुख भिला है, से हमरे महल नहीं जाओ, तलेक हुआ राव, दोसर रानी आहें, पुमन की हमार माय बेटा के सहक पारवा हैं, तो यहां राजा कहा हैं, जो लिखा राजा को गहती है, तो राजा कहते हैं, मैं इसका उपाय करता हूँ, रावरे दूयो कोनों कश्ट नहीं होई, मतलब आप दोनों को मैं कोई कश्ट नहीं होना दो, हरनी रानी कहला है, तो जब तक रावरे हमरे के आदर माय से महल में नहीं लेजा, तब तक हमरे के यहां र करते हैं और जिस दिन आप लोग एक भुटना भर सिंदूर यहां से महल तक बिछाईएगा मान मरजादा करके हमको मेरा बच्चा को लेकर जाईएगा उसी दिन हम आएंगे ठीक है उधाप का मतलब है जमा करना ठीक है उसी दिन हम आपको महल आएंगे तो राजा कहते हैं ठी कि एक ठो नवा कोड़ा कहक देरी नौकर चाकर मन कोड़े का लाइक लग लग लें तुसर दिन तक कुवा तयार हो गया कि काईल भिहाने नवा कोड़ा कर चुबावन होई से रावरे मन तयार हो जाओ अब राजा अपना प्लानिंग करते हैं और बोलते क्या है अपना सैनि लोग को बोलते हैं कि आप लोग तयार हो जाएगे तो राणी मन फिर बुछती है हमरे नहीं जाने कि कुवा चुवावन कई से नहोए ला तो राजा कर ला है चुवावन लाई यी विधान है मने चुवावन का ये विधान है कि फूटल फूटल थारी लहंगा उपर फूटल थारी लेव और फूल पतई और दिया से सजाओ तल लाहंगा उपर साड़ी पींद के कुवा उपर चगुर्दी थाड़ हो जब बाहन महराजा हुकुम देवाए तब फूटल फूटल थारी लहंगा उपर सारी फूटल फूटल थारी लेके आईए और फूटल फूल पते वाला थारी होना चाहिए उसमें दया तिया से सजाओ ये साड़ी पाहन ये उसमें साड़ी पाहन ना जुरूरी है ठीक है और फूटल का जो जगुर्दी है जो जगत बनता है ठीक है उसमें खड़ा हो जाईए और महा बामन राजा जब भुकुम देते हैं तो बल पे बैठ के पिंड को चमावन करना पड़ता है तो ये तरीका राजा पताते हैं तिसर दिन आलग कुवा चुवान कर सब सरजाम तयार हो लाए राजा नोकर चाकरमन के बताये देलाए कि के काका करेक होई तलेक रामी मन अपन अपन थारी हतलाए के दिया बाहर के गाते आलाए उन्हें बाजा बाजत रहे तलेकर रामी मन खुवा पिंडे चेड के चंगुर्दी धाड देलाए बामन महराजा पुजा कर भीत पुरा करने और हुकुम देलाए कि रामी मन एक साथ ठेहनुयाई के पुजा करों और कुवा के चुमावन देवों तो उन मन लोग आती है रानी लोग आती है पामन पुजा कराता है ठीक है तो निहूर के निहूर के का मतलब बता है जूख के देखे गुटने के बल हम लोग जैसे भगवान को भी प्रणाम करते हैं तो क्या करते हैं गुटने के बल में बैठ जाते हैं निहूर के तो उसी तरह से कुव पुए आमें ठटिल देता है और गड़ भरी करवा तब कुवा को भर देता है ठीक है अब फिर आगे है तलेक राजा होकुम देलाएं कि जेहल से महल तक पोटट डहर में एकट ठेवना सेंदूर छित्राइल जाओ एहो काम राजा कर कहल नियर होलत तलेक राजा गाजा पाज सहीद जेहल में गलाएं और गाजा पाजा सहीद घिरनी राणी और बेटा हार के महल में आनलाएं और सुखे से राइस पाइट करेक लाग लाग लाएं ठीक है अब इसमें क्या है कि राजा जो हुकम दिये थे उसके अकौटिंग जो जेल से लेके महल तक में ठेवना पर ज लिखा हुआ है कहनी इसन जुठा की बात इसन मिठा इसमें क्या पुला जा रहा है कि देखिये लोग कथा और कहानी जो होता है ना रहता तो जुठे है अब बताएं लगता है लेकिन है यी बहुत जोटा ठीक है और यह प्रस्तुति किसकी है फादर पीटर शांती नौरंगी की ठीक है तो दोस्तों यह है बन हिरनी कर बेटा का भावार्त इसको आप लोग बहुत अच्छे समझ गये होंगे जो भी नहीं समझे होंगे तो आप लोग comment section is open for all comment कीजिए suggestion बतलाईए इसका MCQ already channel पे upload किया गया है ठीक है तो यह है दोस्त अगले वीडियो में तब तक आप लोग अपना ख्यार रखिएगा जय एंद